विजयनगर की शुरुआत जो थी वो 1336 में दो भाइयों ने, हरिहर और बुक्का ने करी थी। जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं, ये ना तुलु वंश का सबसे प्रसिद्ध राजा
वो प्राकृतिक से जो मिल रहा था, जैसे कि तालाब हो गया और बारिश का पानी हो गया, उसका भी उपयोग करते थे।
आज के टॉपिक में सबसे पहले हम बात करेंगे मंदिरों की विशेषता की, कि मंदिर की क्या क्या विशेषता होती थी। तो देखो, मंदिर जो होते थे ना, इसके मंदिरों की सबसे पहली विशेषता मानी जाती थी रथ गलियाँ। ये रथ गलियाँ क्या होती थी? मंदिर के सामने रथ गलियाँ होती थी जो इसकी सीधी रेखा में बनाई जाती थी। एक तरह की सड़कें होती थी जिसको पत्थर से बनाया जाता था, पत्थर के टुकड़ों से बनाया जाता था। इनके दोनों ओर स्तंभ वाले मंडप हुआ करते थे जिनमें व्यापारी ना अपनी दुकान लगाया करते थे, ठीक है। और कुछ सबसे दर्शनीय गोपुरम का निर्माण स्थानीय नायकों द्वारा भी किया जाता था। इसके अलावा बात करें तो जो मंदिर होते थे ना, इनकी स्थापत्य कला इतनी ही सुंदर थी। इसके अतिरिक्त यहाँ पे किलेबंदी भी की गई थी, जल आपूर्ति की पूरी पूरी व्यवस्था की गई थी जिससे किसी को जल की कमी नहीं होती थी। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे हौज का निर्माण, नहरों का निर्माण और पक्की सड़कों का निर्माण भी किया गया था, जिससे यहाँ की सुंदरता और ही बढ़ चुकी थी। बात करते हैं मंदिर की वास्तुकला की, तो वो बड़े बड़े मेहरबों और गुंबदों के निर्माण के साथ इस्लामी शैली को स्थानीय स्थापत्य शैली में पुट कर दिया गया था। ये इसकी वास्तुकला शैली थी, ठीक है। तो इसको इंडो इस्लामिक शैली का विकास यहीं से माना जाता है। अब हम बात करते हैं अपने पहले मंदिर की, जो है विरूपाक्ष मंदिर। तो देखो, विरूपाक्ष मंदिर के बारे में पढ़ते हैं। विरूपाक्ष मंदिर जो था ना, इसके निर्माण में कहा जाता है सैकड़ों वर्ष लग गए थे। यही नहीं, अभिलेखों से पता चलता है कि यहाँ का सबसे प्राचीन मंदिर 9वीं से 10वीं शताब्दी का था, परंतु विजयनगर साम्राज्य की स्थापना के बाद इसका बहुत तेज़ी से विस्तार होने लगा था। जो मुख्य मंदिर के सामने जो मंडप था उसे कृष्णदेव राय ने अपने राज्याभिषेक के उपलक्ष्य में बनवाया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है लाइन, ठीक है। और इसके सुंदर नक्शी वाले स्तंभों को भी सजाया गया था। इसके अलावा बात करें तो गोपुरम के निर्माण का श्रेय भी इन्हीं को जाता है, यानी जो गोपुरम द्वार जिसके अभी हम चर्चा कर रहे थे, इनके निर्माण का श्रेय भी इन्हीं को जाता है। धीरे धीरे केंद्रीय देवालय पूरे परिसर के एक छोटे से भाग तक सीमित रह गया था। मंदिर में जो मंदिर होते थे ना, उसमें सभागार भी बनाए जाते थे, सभागार, और इसके अलावा विभिन्न कार्यों के लिए अलग अलग लोग होते थे। सभागार में देवी देवताओं की मूर्ति, संगीत, नृत्य, नाटक, ये सभी देखने को मिलता था। इन सब के कार्यक्रम यहाँ पर होते थे। इसके अलावा बात करें तो कुछ अन्य देवी देवताओं को यहाँ झूला झुलाया जाता था। इन अवसरों पर विशेष मूर्ति का प्रयोग होता था जो छोटे छोटे केंद्र देवालयों में स्थापित मूर्तियों से अलग होती थी। और दूसरा प्रसिद्ध देवस्थल विट्ठल मंदिर था, जिसकी अब हम चर्चा करेंगे। तो पहले अभी हमने विरूपाक्ष मंदिर की चर्चा करी, अब हम चलते हैं अपने दूसरे मंदिर की तरफ जो था विट्ठल मंदिर। तो देखो, विट्ठल मंदिर की जब बात करते हैं तो यह एक प्रमुख देवता विट्ठल के नाम से था, ठीक है। जो यहाँ के प्रमुख देवता है वो है विट्ठल।
उन्होंने महाराष्ट्र में पूजे जाने वाले विष्णु का ही एक रूप माना जाता है, यानी जो विट्ठल देवता हैं वो विष्णु का ही एक रूप हैं। कर्नाटक में इस देवता का पूजा का आरंभ हुआ था और विजयनगर के शासकों द्वारा ही इनकी संस्कृति के निर्माण का प्रतीक भी माना जाता है। अन्य मंदिरों की तरह इस मंदिर में भी कई सभागार थे और इसके अलावा इस रथ के आकार का एक अनूठा मंदिर है। ये जो मंदिर है ना वो रथ के आकार का है, एक अनूठा मंदिर है और इस प्रकार विट्ठल मंदिर एक रोचक मंदिर के रूप में जाना जाता है। अब हम समझते हैं अपने अगले टॉपिक को, जो है किलेबंदी। तो देखो, विजयनगर की सबसे अगर कुछ अनूठी बात थी ना तो वो थी उसकी किलेबंदी। विजयनगर की किलेबंदी सबसे अनूठी मानी जाती है क्योंकि बहुत ही विशाल तौर पर किलेबंदी की गई थी जिसे दीवारों से घेरा गया था। यानी यहाँ पे ना हर चीज़ की किलेबंदी की गई थी। और जो अब्दुल रज्जाक हैं वो किलेबंदी से बड़े ही प्रभावित हुए थे, तो उन्होंने किलेबंदी पर अपने विचार प्रस्तुत करे हैं। देखो, किलेबंदी के बारे में वो कहते हैं कि सबसे बाहरी दीवार शहर के चारों ओर बनी पहाड़ियों को आपस में जोड़ती थी। यानी जो किलेबंदी थी वो उसकी सबसे बाहरी दीवार थी जो पहाड़ियों को आपस में जोड़ती थी। यानी जो इनका बॉर्डर था ना, उनको वहाँ किलेबंदी करने की जरूरत नहीं हुई क्योंकि बॉर्डर पे इनके बड़े बड़े पहाड़ थे जो एक तरह का किलेबंदी का निर्माण करते थे। ठीक है, इसके अलावा बात करें तो अब इन्होंने फिर खेतों की किलेबंदी करी, मंदिरों की करी तथा राजमहल की करी। सबकी किलेबंदी के लिए भाई बहुत सारे मांग मटेरियल चाहिए होते हैं। तो इनके पास क्या था, पत्थर था। ये जो पहाड़, ये चार जैसे बताया विजयनगर चारों तरफ पहाड़ी से घिरा था और उन पहाड़ में फनकार पत्थर पाए जाते थे। तो ये क्या करते थे, पत्थर को इस प्रकार लगाते थे और जो जगह होता था उसके बीच में मिट्टी भर दिया करते थे, जिससे किलेबंदी में बड़ी ही आसानी हो जाती थी। तो अब बात करते हैं अब्दुल रज्जाक किलेबंदी के बारे में क्या लिखते हैं। वो लिखते हैं ना कि पहली, दूसरी और तीसरी जो किलेबंदी थी, तो पहली, दूसरी और तीसरी दीवारों के बीच जुते हुए खेतों को, बगीचों को और आवासों को रखा गया था, जबकि तीसरी में शासकीय केंद्रों को घेरा गया था। इन इमारतों के प्रत्येक समूह की घेराबंदी ऊंचे ऊंचे दीवारों से की गई थी। अब हम बात करते हैं विजयनगर के जो सामान्य लोग होते थे उनके जीवन के बारे में। तो देखो, जब हम सामान्य लोगों की बात करते हैं ना, तो हम उन लोगों की बात करते हैं जिनका सत्ता में भागीदारी नहीं होता है। इसमें धनी व्यापारी भी शामिल होते थे। तो इनकी ज़िंदगी की कई विशेषता थी, जैसे इनके घर पक्के मकान होते थे। ठीक है, इनके जो घर होते थे वो बहुत ही पक्के होते थे और जो इनके छत होते थे वो छप्पर के होते थे, लेकिन मजबूत होते थे। और इनकी गलियां भी बहुत ही खुली खुली होती थी। 16वीं शताब्दी का पुर्तगाली यात्री आया था बारबोसा, उसने यहाँ के सामान्य लोगों की वर्णन किया और वो वर्णन करते हुए कहता है, लोगों के अन्य आवास छप्पर के हैं परंतु मजबूत हैं। व्यवसाय के आधार पर लंबी लंबी गलियां हैं और कई खुले खुले स्थान भी हैं। और जब सर्वेक्षण हुआ तो पता चला बहुत से पूजा स्थल यहाँ पे पाए गए हैं और छोटे छोटे मंदिर भी पाए गए हैं। और सर्वेक्षण से यह भी संकेत मिलते हैं कि कुएं, बरसात के पानी, जलाशय का पानी, मंदिर के जलाशय, ये सब ये उनके जलों का मुख्य स्रोत था, यानी ये वर्षा जल का संग्रहण भी करते थे और इन यहाँ पर पानी की कोई कमी नहीं थी। आम लोगों का जो जीवन था वो भी बहुत ही अच्छा था, वो उच्च कोटि के जीवन जीते थे, उनको किसी भी चीज़ की खाने पीने की या किसी भी चीज़ की कमी नहीं हुआ करती थी। ऐसा यहाँ पर विवरणों से हमें पता चलता है। तो दोस्तों हमने ऑलमोस्ट टॉपिक कवर कर लिया है। अब हम चलते हैं इसके लास्ट टॉपिक की तरफ कि ये जो इतनी अच्छी सभ्यता थी विजयनगर की, आखिरकार उसका अंत कैसे हुआ, विजयनगर सभ्यता के अंत के क्या कारण थे। तो देखो कई इतिहासकार हैं और उनका मानना भी अलग अलग है। जैसे कुछ इतिहासकार इस बात को मानते हैं कि जो विजयनगर का अंत है ना, वो पड़ोसी राज्यों से हुआ है, कि उनकी पड़ोसी राज्य से दुश्मनी बढ़ती जा रही थी और मौका का फ़ायदा उठा के पड़ोसी राज्यों ने एक दिन आक्रमण कर दिया और उसका अंत हो गया। जबकि कुछ इतिहासकारों का मानना है जो तालीकोटा का युद्ध था ना, वो इसके अंत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। इसके अलावा कुछ इतिहासकार ये भी मानते हैं कि अयोग्य उत्तराधिकारी, कि विजयनगर कृष्णदेव राय के बाद कोई अयोग्य यानी कोई योग्य उत्तराधिकारी नहीं हुआ, सारे के सारे अयोग्य थे, यानी कोई गद्दी के लायक नहीं था। इसके अलावा एक अंत का कारण और माना जाता है जो है निरंकुश शासक, कि यहाँ पे बाद में जो राजा था वो अपनी मनमानी करने लगा, अपना शासन चलाने लगा, लोगों की बात कम सुनने लगा, जिसका जो इसके अंत का कारण बना। तो ये कुछ कारण थे जिससे विजयनगर का अंत हो गया था। अब कुछ इतिहासकार जो हैं वो मतलब कोई भी इतिहासकार सही सही प्रॉपर रीजन तो नहीं दे सकते, लेकिन ये कुछ इतिहासकारों ने अपने मत दिए हैं जिसका इसके अंत का कारण माना जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। इसी के साथ हमारा चैप्टर भी समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करें। मिलते हैं आपसे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।